समस्क्राइब दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके ही अपनी यूट्यूब चैनल स्टॉप मार्के टुडे पे उस इस चैनल पर आपको मिलती है बहुत सारी जानकारी सबसे पहले सबसे सटी विदानता की डिलिस्टिंग की न्यूज के बाद एक और जबरदस जिसने बाजार में सबको चॉँखा दिया है लोग सोच रहे हैं कि इतनी बड़ी बड़ी दिगज कंपरियां डिलिस्टिंग के लिए क्यों तयार हो रही हैं क्यों पर ऐसा हमने पहले भी अनुमान लगाया था, आज उसी खबर पे एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ है, 22 जून को, अधानी पाउर के Board of Directors की मीटिंग में अधानी पाउर को डिलिस्टिंग के decision को मंजूरी दे दी गई है, डिलिस्टिंग प्राइस होगा 33.82 पैसे, जून 19 क जब मार्केट बंध हुआ, तो अधानी शेर का प्राइस था, इसका साफ साफ मतलब यह निकलता है, कि अधानी शेर ने 19 जून के मार्केट क्लोज प्राइस से 10% नीचे का प्राइस सागेट रखा है, डिलिस्टिंग के लिए, इसका क्या मतलब है, आप आगे क्या होगा, और इन्वेसर्स क्या करें, कि जानने के लिए पूरा वीडियो अंतक जरूर देखें, दोस्तों अगर आप साफ मार्केट में नए हैं, और अगर आप ट्रेडिंग या इन्वेस्मेंट करने का प्लान कर रहे हैं, तो इस वीडियो के डिस्रिप्शन में, एंजल इंक्रीज हुए हैं, और इस पिक टाइम पे अदानी पावर के बोर्ड ने फैसला किया है कि कंपनी को डिलिस्ट करना चाते हैं, उनका कहना है कि डिलिस्टिंग का डिस्रिजन कंपनी के शेरोलर्स को बेनिफिट को ध्यान में रखते के लिया गया है, अदानी के कि आदानी पावर ने डिलिस्टिंग प्राइस 19 जून के क्लोजिंग प्राइस से 10% कम रखा है क्या इस डिसिजन के बाद इमिजेटली डिलिस्टिंग हो जाएगी नहीं डिलिस्टिंग का मतलब होता है कि जब कोई कंपनी अपने शेर्स मार्किट से उठा लेती है और अदानी की डेट हिस्टिंग के उपर में अदानी पावर का नेट डेट एजन सेतंबर 2019 है 523.5 बिलियन रुपीज यह फिगर एक साल पहले 447.8 बिलियन था इसका मतलब साफ है कि नेट डेट इंक्रीज हुआ है अदानी पावर का नेट वर्थ 117.3 बिलियन रुपीज है इसका सीधा मतलब यह है कि अदानी पावर की हेल्थ उतनी जादा अच्छी नहीं है और उनको अपने क्रेडिटर्स के पैसे चुकाने हैं तो मेजर रिस्टुरिंग या फंडिंग मेंचर्स के उपर ध्यान देना पड़ेगा क्या यही वज़ा है कि अदानी पावर ने डि लिस्टिंग का फैसल या था यह फ्यूचर आउटलुक खराब होने का मेंन रिजन है कोविड नाइटीन और वर्ल्ड एकॉनमी पे इसका इंपक्ट सारे मेजर इंडिस्टिल सेक्टर जैसे मेटल माइनिंग पावर सेक्टर और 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 नैच्रल गैस सेक्टर सब की डिमां इस लिस्टिंग को आगे लेके जाने के लिए माइनर्टी शेरोडर के 25.03% में से कम से कम 16.69% शेरोडर को इस प्रपोजल के फेवर में वोट करना पड़ेगा इन माइनर्टी शेरोडर में से फॉर्ण इंवेसर भी आते हैं बीचल फंस भी होते हैं इन सब में से 16.69% के मुताबिक तो अगर आपके पास अदानी पाउस के शेर हैं तो आप मोके की तलाज में रहें और अच्छा प्राइस मिली तो देखके निकल सकते हैं और अगर आप नई इन्वेसर्स हैं तो अपडेट्स पर नज़र रखिए निउस पर धिखान दीजिए कुछ दोस्तों अगर ऐसी निउस आपको चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजिएगा और सोशल मीडिया प्रेट्फोर्म पे इसको शेर करना ना भूले ऐसी इंटरसिंग निउस आपके सामने फिर दुबारा लेकिया हूँगा साथ देने के लिए बहुत दो शुक्रि आपके लिए बहुत आपके लिए एक शुक्राइब